वीडियो में हम आपको ट्वेल्थ क्लास के SYLLABUS के बारे में बताएंगे, जो आपका रिवाइज SYLLABUS आया है उसके बारे में। अब आपको ये बात पता होना चाहिए कि ट्वेल्थ क्लास में जो उर्दू की बुक्स चलती हैं वो दो टाइप की चलती हैं, एक होता है उर्दू कोर और एक होता है उर्दू ELECTIVE। आज हम आपको उर्दू ELECTIVE के बारे में बताएंगे। और सॉरी टू से कि हमें उर्दू का SYLLABUS उर्दू मीडियम में नहीं मिल पाया है, इंग्लिश लैंग्वेज में आया है, तो मैं आपको समझा दूंगी ताकि आपको आसानी हो सके। चलिए तो हम लोग इसको देख लेते हैं। अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगी आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। चलिए तो देख लेते हैं कि क्या है। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए यहाँ लिखा है उर्दू ELECTIVE और इसका कोड क्या है 003। जब आप थर्ड लैंग्वेज के उस पर पढ़ते हैं तो आपको यही लैंग्वेज पढ़ना पड़ती है, यानी ट्वेल्थ क्लास में मोस्टली CBSE यही वाली बुक आपको रेफर्ड करता है पढ़ने के लिए। चलिए तो इसमें आपको लिखा है कि आपके जो मार्क्स होंगे वो 80 प्लस 20 होंगे और टाइमिंग जो है वो 3 आवर होगा, यानी 3 घंटे का टाइमिंग होगी आपको। अब आपका जो पेपर सेक्शन ए आएगा, जो मतलब आपने देखा होगा आपका paper section A, section B, section C ऐसे डिवाइड होता है तीन हिस्सों में। तो देखिए पहले में प्रोज, प्रोज माने क्या होता है नस्र, जिसमें अफसाने, दास्तान, नॉवेल, ये सारी चीज़ें आती है, ड्रामा, ये सब जो आता है ये किसमें आता है प्रोज। प्रोज माने क्या होता है नस्र, नून से और रे, नस्र, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। तो अब आपको यहाँ पर पहले देख लेना है कि टेक्स्ट बुक क्वेश्चन और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन से मिला के आपके कितने नंबर के आएंगे, 50 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और, अ, 80 पीरियड आपको दिए जाएंगे इसके लिए। टीचर्स आपको 80 लेक्चर अटेंड करेंगे आपके। तो अब कह रहे हैं प्रोज में आपको क्या पढ़ना है, आपको सारे चैप्टर्स स्टडी करना, ऑल चैप्टर्स। अब देखिए रिवाइज SYLLABUS जो आया है उसके अकॉर्डिंग कुछ चैप्टर्स हटाए गए हैं जो मैं आपको नीचे बताऊंगी लास्ट में वीडियो के। फिलहाल अभी इसमें ऊपर से हम शुरू कर रहे हैं तो एक लाइन से पढ़ते चलते हैं। उसके बाद देखिए इन्होंने बोला है कि आपको कुछ पैराग्राफ्स वगैरह दिए जाएंगे, शॉर्ट क्वेश्चंस वाले होंगे जो, और उसके अलावा आपको एक एसे आएगा जो आपको ऐसे करना होगा। इसके अलावा और भी कुछ क्वेश्चंस आएंगे जो लॉन्ग टाइप के होंगे आपके, ठीक है। इस तरह से अगला आ, आपका नेक्स्ट क्या आ रहा है पोइट्री। देखिए ये SYLLABUS है, अभी थोड़ा मैं बिजी चल रही हूँ वर्कशीट के चलते, तो इसके बाद मैं आपका कुछ हफ्ते रुक जाइए अभी आप, मैं आपको ना पिछला जो बोर्ड का क्वेश्चन पेपर आया है वो सॉल्व कराऊंगी, ठीक है। तो आप थोड़ा सा वेट करें प्लीज़, मतलब नेक्स्ट मंथ तक मैं आपको समझाऊंगी वो क्वेश्चन, तो उसकी वीडियो मैं आपको डाल दूंगी, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पेपर कैसे आने वाला है, उसी हिसाब से फिर आप अपने बोर्ड की तैयारी शुरू कर देंगे, ठीक है। अब आता है पोइट्री। पोइट्री किसे कहते हैं, शायरी को, ठीक है, यानी कि नज़्म। एक होता है उर्दू को दो हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, एक होता है नज़्म, नून ज़ोए और मीम नज़्म, और दूसरा होता है नस्र, जो कि हमने ऊपर पढ़ लिया पहले, उसे कहते हैं प्रोज, और इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं पोइट्री।
ठीक है? तो अब देखिए, इसमें भी आपको सारे चैप्टर पढ़ने हैं गुलिस्तान अदब के, ठीक है? इसी तरह से उसमें वही वेरी शॉर्ट शॉर्ट और इस तरह से सारे आपके क्वेश्चंस आएंगे, वो आप कर लेंगे। नेक्स्ट आपको एक सप्लीमेंट्री बुक भी दी गई है जिसका नाम है ख़याबान उर्दू। अगर आप इसकी गाइड खरीदते हैं, जो मार्केट में गाइड अवेलेबल है, तो उसमें आपको ये दोनों चीज़ें एक साथ मिलती हैं। अगर आप बुक्स खरीदते हैं तो दोनों बुक्स आपको अलग-अलग मार्केट में अवेलेबल हैं, इजीली आपको मिल जाएंगी। किसी भी आप उनके स्टेशनरी की शॉप पे जाके ले सकते हैं बुक्स को। और आपको अगर पढ़ाई करनी है तो आप हमारे चैनल को देख सकते हैं। मैं हर चैप्टर से रिलेटेड हर टॉपिक को समझाते हुए आपके लिए वीडियो डालूंगी, आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसके अलावा आपसे ये दरख्वास्त है कि आप लोग इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, ताकि लॉकडाउन के पीरियड में वो भी अपनी पढ़ाई को कर सकते हैं। क्योंकि जब भी लॉकडाउन खुलेगा ना, आपके बोर्ड के पेपर होने कंपलसरी हैं। आपके बोर्ड के पेपर को ना पोस्टपोन किया जाएगा और ना ही उसको कैंसिल किया जाएगा। ओके, तो आप लोग अपनी तैयारी को पूरे हंड्रेड परसेंट लेवल पे लेके चलेंगे। तो अब आपका जो ख़याबान उर्दू है उससे भी आपके क्वेश्चन आंसर्स आएंगे, ठीक है, शॉर्ट क्वेश्चंस भी आएंगे। इसके अलावा आपका सेक्शन बी जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर अभी आप इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको आगे चल के भी बहुत प्रॉफिट होने वाला है इससे। तो मैं आपको बता देती हूँ, इसके लिए भी मैं अलग-अलग वीडियो डालूंगी। तो आपको history of Urdu Urdu literature के बारे में पढ़ना है, यानी उर्दू जो लिटरेचर है, जो उर्दू ज़बान है, उर्दू अदब है, उसकी हिस्ट्री के बारे में जानना है कि वो कब शुरू हुआ, कैसे आया, ठीक है। तो इस टाइप से आपके कितने क्वेश्चन आएंगे, लगभग थ्री क्वेश्चन आएंगे, पांच लॉन्ग होंगे जिसमें से, मतलब पांच लॉन्ग होंगे, इस तरह से ये आपको दिया गया। अब देखिए एलिमेंट्री नॉलेज में आपको पहले सिंपल सा जानना है कि उर्दू का उर्दू ज़बान का आगाज़ और इर्तिक़ा किसके अहद में, Fort William college, Delhi college और लखनऊ कॉलेज, ओ सॉरी स्कूल है, सॉरी ठीक ठीक है, ये दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पे आपको पढ़ना है कि उर्दू ज़बान कैसे पैदा हुई, कैसे उसने फ़रोग़ पाया, कैसे उसने तरक्की की। इसके अलावा फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में आपको जानना है, फोर्ट विलियम कॉलेज क्या है, कैसा है, इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो डाल दूंगी आप लोगों के लिए, तो आप लोग उसे देख सकते हैं। जर्नली बता दूं तो ये कलकत्ता में खोला गया एक कॉलेज था, फोर्ट विलियम कॉलेज, जो अठारह सौ में खोला गया था अंग्रेज़ों के द्वारा। अब अगर आप चाहें तो नेट पर सर्च भी कर सकते हैं और अगर वेट कर सकते हैं तो प्लीज़ वेट कीजिए, मैं कुछ रोज़ में आपके लिए ये अपलोड कर दूंगी। इसके अलावा दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ के बारे में भी आपको पढ़ना है कि ये दोनों दबिस्तान क्या थे, ये सब मैं आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी, बस आप थोड़ा सा वेट करें। उसके बाद लिखा है life and contribution of the author poets, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ऑथर यानी कि जो आपके अदीब है, जो नॉवेल, अफसाने ये सब लिखते हैं, और पोइट जो आपके शायर हैं, जो आपकी नज़्म, नस, नज़्म, गज़ल, कसीदा, मरसिया, मसनवी ये सब चीज़ें लिखते हैं, ठीक है। इन्होंने क्या क्या योगदान दिए हैं ना, वो मतलब अगर हम कट्टर हिंदी लैंग्वेज में बात करें तो उन्होंने क्या क्या योगदान दिए उर्दू को बढ़ाने के लिए, ठीक।
उसके बाद आपको अदबी तहरीक पढ़ना है, जिसमें आपको सर सैयद तहरीक और तरक्की पसंद तहरीक आपको पढ़नी है। सर सैयद तहरीक को हम अलीगढ़ तहरीक भी कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको तरक्की पसंद तहरीक के बारे में भी पढ़ना है। ये कब शुरू हुई थी? 1936 में शुरू हुई थी तरक्की पसंद तहरीक, ठीक है। तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट आपको दिया गया है कि आपको टू शॉर्ट आंसर्स आएंगे, यानी थ्री लॉन्ग आएंगे और दो शॉर्ट आंसर आएंगे। इसके अलावा कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप भी क्वेश्चंस आएंगे आपके। इसके अलावा ये आपका स्किल टेस्ट है, जिसमें आपका देखा जाएगा कि आप किस तरह से उर्दू बोल सकते हैं और सुन सकते हैं, कितनी आपकी जो आपका इंग्लिश में होता है ए सी एल जिसे हम लोग बोलते थे ना, हाँ ए सी एल ही तो था वो जो जिसमें रिकॉर्डिंग करते थे टीचर्स, तो वही चीज़ है ये कि आप उसमें आपसे कहा जाएगा कि आप अपना पैराग्राफ पढ़ के सुनाएं। उसके बाद दो बच्चे होते हैं, एक इधर एक इधर, उसमें एक आपसे क्वेश्चन पूछता है, आपको रिप्लाई करना होता है, फिर जब वो पढ़ता है तो आप उससे क्वेश्चन पूछते हैं, वो आपका रिप्लाई करता है, लाइक इस तरह से होता है ए सी एल। जब मैं पढ़ती थी तब तो ऐसा हुआ था एक बार, तो उर्दू में तो खैर नहीं होता था, उर्दू में तो अभी रिसेंटली शुरू किया गया है ये, पहले नहीं था ये। तो ये आपका टोटल बीस मार्क्स का होगा, इस तरह से आपको टोटल हंड्रेड मार्क्स दे दिए जाएंगे, ओके। अब देखिए आपको इसमें बुक्स जो पढ़नी है तो वो दो बुक्स पढ़नी है, एक गुलिस्तान अदब पढ़नी है और दूसरी कौन सी पढ़नी है, ख़याबान उर्दू। तो ये दो बुक्स हैं आपको, मुझे पता है आपके पास होंगी ये बुक्स, तो आप लोग इसे पढ़ना आप शुरू कर दें। मैं आपके लिए ये एक मतलब ये जो वीक है इसको छोड़ के नेक्स्ट वीक से मैं आपकी कुछ वीडियोस बची हैं उनको अपलोड करना शुरू कर दूंगी। जो अपलोड कर दी हैं फ़िलहाल आप लोग उन वीडियोस को आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। अगर कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप लोग मुझे मैसेज करके बता सकते हैं, मैं आप लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करूँगी। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। इसके अलावा रेफरेंस बुक भी दी गई हैं, क्योंकि देखिए जो आपके ये दोनों बुक्स हैं ना, इसमें आपको तरक्की पसंद तहरीक और इन सब के बारे में नहीं मिलेगा। तो अगर आप, मेरा ही मतलब सजेशन ये है कि आप बुक्स के साथ साथ एक गाइड और ले लें, ताकि गाइड में ये सारी चीज़ें आपको इजीली अवेलेबल हो जाएंगी। उसके बाद उर्दू कवायद जो एक बुक है आपकी ग्रामर की, आपको वो भी पढ़नी है, ठीक। इसके अलावा यहूदी की लड़की एक ड्रामा है, इसका आपको एक सीन जो है ये पढ़ना है, ठीक है। ये ड्रामा है, ड्रामे अलग अलग सीन्स में होते हैं, तो वही आपको पढ़ना है। ये सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगी, आप इतना कंफ्यूज भी मत हो, टेंशन में भी मत जाएं। मैं आपकी सारी टेंशन को सॉल्व करूंगी, बस थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा उसके लिए। अब देखिए डिडक्शन माने होता है जो चैप्टर्स को हटा दिया गया है। ये फ़िलहाल आपके ट्वेंटी और ट्वेंटी वन सेक्शन के लिए है, सिर्फ ट्वेंटी और ट्वेंटी वन, बिकॉज़ क्योंकि आपका ये चल रहा है ना कोरोना वायरस, इस वजह से आपकी पढ़ाई नहीं हो पा रही है, तो इस वजह से आपके कुछ चैप्टर्स को हटाया गया है। तो आप लोग देख लेते हैं कौन कौन सा हटाया गया है। और ज़रूरी नहीं है कि ये टू थाउजेंड ट्वेंटी वन या ट्वेंटी टू वाला जो सेशन हो उसमें हटाए जाएं, ठीक है। अभी ये फ़िलहाल हटाए गए हैं। तो कौन कौन से हटाए गए हैं? जो इस साल ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देंगे बोर्ड का, उनके बोर्ड में इन चैप्टर्स में से क्वेश्चंस नहीं आएंगे। गुलिस्तान अदब में से कौन सा? जो आपका सेकंड लेटर है मिर्ज़ा गालिब का, जो मुंशी नबी बख्श हकीर के नाम उन्होंने लिखा है, वो क्वेश्चन, वो वाला लेटर जो है उससे कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। और लम्हे जो बलवंत सिंह का शॉर्ट स्टोरी यानी कि अफसाना है, वो भी नहीं आएगा, ठीक है। आरज़ू लखनवी की जो गज़ल है वो वाली गज़ल भी नहीं आएगी, ठीक है। और राजेंद्रा की जो गज़ल है वो वाली गज़ल भी आपकी नहीं आएगी, ना उसकी तशरीह आएगी और ना ही आपसे पूछा जाएगा। अच्छा, इसके अलावा आपकी तशरीह भी आती है तो आप उसको भी अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद जो आपकी दूसरी वाली बुक है ख़याबान उर्दू, उससे भी कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो उसमें जो ये नीलमर वर्मा का जो चैप्टर है उसको हटा दिया गया है, ठीक है, जलती झाड़ी, ठीक है, क्या नाम है, जलती झाड़ी। मैं हर मैं वीडियो हर चैप्टर की अपलोड करूँगी। आप अपने अपनी जो आपकी पढ़ाई है, अपने नॉलेज में इजाफ़ा करने के लिए आप उसको देख सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है। और बल्कि ये सारे चैप्टर्स जो है ये मैंने अपलोड भी कर दिए हैं। मिर्ज़ा गालिब का जो सेकंड ख़त है वो भी अपलोड कर दिया है, लम्हे भी आज या कल मैं अपलोड कर दूँगी। तो इस तरह से आप ये सब देख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस इनसे रिलेटेड आपके क्वेश्चन पेपर में नहीं आएंगे। तो इस तरह से मैं उम्मीद करती हूँ आपको पूरा SYLLABUS अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अब भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.